मेरे बच्चे, जानता हूँ इस वक्त तुम बहुत परेशान हो, अपनों ने विश्वासघात किया है तुम्हारा। परेशान होना सही है, किसी के बिछड़ने का गम ज़रूर होता है। गम करो पर एक हद तक, उसको अपने ऊपर हावी मत होने दो कि जीना ही भूल जाओ। अब बहुत हो गया, अब इस चीज़ को अपने ऊपर हावी मत होने दो। वो इंसान आपके काबिल ही नहीं था, तभी तो मैंने उसे आपकी ज़िंदगी से निकाल दिया। जिस व्यक्ति को आपकी कद्र ही नहीं, उसके साथ रहने से तो अच्छा है मेरे बच्चे अकेले रहो। आप उसके साथ रहकर अपना आत्मसम्मान खो रहे हो, ये सही बात नहीं है। इंसान को अपना आत्मसम्मान कभी नहीं खोना चाहिए। मेरे बच्चे, जिसने तुम्हें चोट पहुंचाई है, तुम उसे माफ़ कर दो और आगे बढ़ो और भूल जाओ उसको। जो लोग किसी का बुरा करते हैं ना, जो दिल दुखाते हैं, तो मालिक उसका हिसाब ज़रूर लेते हैं। मेरे बच्चे, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रिश्ता जोड़कर सच्चे लोगों का दिल तोड़ते हैं। उन्हें लगता है वो सबसे चालाक हैं, लेकिन वो हकीकत में अपना बुरा वक्त शुरू करते हैं। तुम उनके बारे में सोचकर अपने कर्मों को मत प्रभावित करो। उन्होंने क्या किया, क्यों किया, इस बारे में ज़्यादा मत सोचो। तुम अपने आप में हीन भावना रखते हो कि मेरे साथ ऐसा हुआ, मुझमें कोई कमी है। तुम तो बहुत अच्छे बच्चे हो, तुम एक नायाब हीरा हो। कोई तुम्हें समझ सके या ना समझ सके, तुम्हारा साईं तो तुम्हें समझता है ना। आपको परेशानी देने वाली हस्ती चाहे कितनी बड़ी क्यों ना हो, साईं से तो बड़ी नहीं है ना। जिन्होंने तुम्हें दुख दिया है ना, एक दिन वो ज़रूर पछताएंगे। मेरे बच्चे, खुद को प्यार और खुद को इज्जत दो, तभी तुम्हें दूसरे प्यार करेंगे और इज्जत देंगे। चल अब खड़ा हो, बहुत हो गया, छोड़ दे सारी चिंता। कब तक ऐसे जियोगे? बहुत सारे खूबसूरत पल तेरा इंतज़ार कर रहे हैं। बीते हुए पलों को भूल जा और आने वाली खुशियों का इंतज़ार कर। मैं हूँ ना मेरे बच्चे तेरा ख्याल रखने के लिए। तुम कितने अच्छे बच्चे हो, सबका ध्यान रखते हो, तभी तो लोग तुम्हारा फ़ायदा उठाते हैं। अब तुम मेरे बारे में सोचो, अब जो सारा ध्यान है ना तुम मेरे ऊपर करो कि बाबा क्या खाएंगे, बाबा की मैं कैसे पूजा करूं, बाबा के साथ कैसे बातें करूं, बाबा का मैं मंदिर कैसे साफ़ करूं। अब वो सारा ध्यान है ना अब मेरे ऊपर लगा और मैं तेरे साथ हमेशा रहूँगा और तेरी खुशियों का ध्यान रखूँगा।
मैं मेरे बच्चे तुझे खुश देखना चाहता हूँ। जब तू उदास होता है ना तो मैं भी उदास हो जाता हूँ, क्योंकि तुम मुझसे प्यार करते हो तो मेरी ज़िम्मेदारी है। तुम कई बार पूछते हो कि बाबा ऐसा क्यों हुआ, मेरे साथ मुझे धोखा क्यों मिला। मेरे बच्चे, तुम्हारे ही पिछले जन्मों का कर्म है, तुमने भी किसी के साथ ऐसा किया था तो उसका हिसाब तो देना पड़ता है ना। पर तुम अब अच्छे बच्चे हो, अब तुम अच्छे कर्म कर रहे हो, अब तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत खुशियाँ आने वाली हैं। तो अपने बाबा पर भरोसा रखो, आज से खुश हो जाओ और बहुत सुखी रहो।